जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए हिंदी साहित्य में महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर अपन पढ़ेंगे यहाँ पर भारतेंदु युग से संबंधित। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा और वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का अपना यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर बयासी से यहाँ पर देखिएगा। पहला क्वेश्चन है कि ब्राह्मण पत्रिका कहाँ से निकलती थी? जो ब्राह्मण पत्रिका थी ये कानपुर से, इलाहाबाद से, लखनऊ से, दिल्ली से। चार विकल्प आपके दिए गए हैं, इनमें से आपको चयन करना है क्या होगा सही आंसर। ब्राह्मण पत्रिका बताना है कहाँ से निकलती थी, चयन कीजिएगा। चार विकल्प हैं और आप सभी का सही आंसर आ रहा है बयासी में विकल्प नंबर एक सही आंसर है कानपुर से। कहाँ से? कानपुर आपका विकल्प नंबर एक जो है वह आप सभी का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, कली कौतुक रूपक नाटक के रचनाकार कौन माने जाते हैं? तिरासीवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। तिरासी में चयन करना है, बालकृष्ण भट्ट हैं, प्रताप नारायण मिश्र हैं, देवकी नंदन खत्री हैं, श्रीधर हैं। क्वेश्चन नंबर तिरासी का क्या होगा सही आंसर? कली कौतुक रूपक इस नाटक के रचनाकार कौन माने जाते हैं, ये पूछा गया है आप सभी से। तो तिरासी में आप सभी का विकल्प नंबर बी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का सही आंसर है। कली कौतुक रूपक के प्रताप नारायण मिश्र जी माने जाते हैं, उन्हीं की रचना मानी जाती है। बी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कलिराज की सभा नाटक किसका माना जाता है? कलिराज की सभा एक नाटक है जो कि ये माना जाता है, किनका चयन करना है सभी के लिए? हरिऔध, महावीर प्रसाद द्विवेदी, बालकृष्ण भट्ट, प्रेमघन। तो चौरासी में आप सभी का होगा सही आंसर कमला जी, पारू जी, एम एस वर्मा जी। विकल्प नंबर तीन यानी कि बालकृष्ण भट्ट जो हैं उन्हीं का ये नाटक माना जाता है। विकल्प नंबर तीन जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आप सभी से यहाँ पर पूछा गया है पचासीवा क्वेश्चन है, प्रयाग रामागमन नाटक के रचयिता कौन माने जाते हैं? राधाचरण गोस्वामी है, राधा कृष्ण दास हैं, भारतेंदु हैं, प्रेमघन है। पचासी का सही आंसर चयन कीजिएगा, प्रयाग रामागमन के रचयिता कौन माने जाते हैं, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है, बताइए चयन कीजिएगा। चार विकल्प आपके दिए गए हैं, अथर्व जी और अरविंद जी, आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है प्रयाग रामागमन के रचयिता प्रेमघन जी माने जाते हैं। विकल्प नंबर डी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर चार जिन्होंने भी चयन किया है प्रेमघन, उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। भारतेंदु जी का प्रथम अनुदित नाटक बताने कौन सा माना जाता है? चौरासी में चयन करना है, सत्य हरिश्चंद्र है, मुद्रा राक्षस है, विद्या सुंदर है, नील देवी है।
छियासी में चयन कीजिएगा, भारतेंदु जी का प्रथम अनुदित नाटक कौन सा माना जाता है? और प्रीति पाल जी क्या होगा सही आंसर छियासी का विकल्प आपका यहाँ पर छियासी में चयन करना है। और आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि यहाँ पर विकल्प नंबर छियासी में जो तीन है वह आप सभी का सही आंसर है विद्या सुंदर। भारतेंदु जी का प्रथम अनुदित नाटक कौन सा माना जाता है? विद्या सुंदर। यहाँ पर सी वाला विकल्प जो है भाई आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, हरिश्चंद्र मैगजीन का नाम बदलकर भारतेंदु जी ने बाद में क्या रख दिया था? हरिश्चंद्र चंद्रिका, कवि वचन सुधा, बाला बोधनी या फिर भारतेंदु। सतासी में चयन करना है और सतासी का क्या होगा सही आंसर? हरिश्चंद्र मैगजीन का नाम बदलकर भारतेंदु जी ने बाद में क्या रख दिया था, ये पूछा गया। सतासीवा क्वेश्चन है। दीपक जी, मनीषा जी, आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक यानी कि हरिश्चंद्र चंद्रिका। विकल्प नंबर ए वाला <coughs> यहाँ पर सही आंसर होगा हरिश्चंद्र चंद्रिका। जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर क्या पूछा गया है? क्वेश्चन नंबर आप सभी से यहाँ पर पूछा गया है अठासीवा क्वेश्चन है, संगीत शकुंतल के नाटक के रचनाकार कौन माने जाते हैं? बताइएगा। अठासी में चयन करना है। अयोध्या प्रसाद खत्री हैं, देवकी नंदन खत्री हैं, श्रीधर पाठक हैं, प्रताप नारायण मिश्र हैं, कौन माने जाते हैं? क्वेश्चन नंबर अठासी यहाँ पर दिया गया है और अठासी में आप सभी का क्या होगा सही आंसर चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और विकल्प नंबर चार जिनको जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया प्रताप नारायण मिश्र, उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। डी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है। नवासीवा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन भारतेंदु मंडल में नहीं थे? नहीं बताने सुधाकर द्विवेदी, दामोदर शर्मा सप्रे, काशीनाथ खत्री या फिर अयोध्या प्रसाद खत्री। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर नवासी पूछा गया है और नवासी में आप सभी का सही आंसर क्या होगा? कौन भारतेंदु मंडल में नहीं थे? नवासी का सही आंसर चयन करना है। लवली ठाकुर जी, अंजलि कमलेश जी, तो विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा यानी कि सुधाकर द्विवेदी। <coughs> क्या है सही आंसर? सुधाकर द्विवेदी यहाँ पर सही आंसर होगा। ये जो है भारतेंदु मंडल के नहीं माने जाते हैं। ये वाला विकल्प यहाँ पर जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा नवासी में। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर नब्बे यहाँ पर पूछा, सदादर्श पत्र के संपादक थे। सदादर्श पत्र जो था इसके संपादक कौन थे? गुलेरी थे, बालमुकुंद गुप्त थे, प्रेमघन थे, श्रीनिवास दास थे कौन थे? बताइएगा, चयन कीजिएगा, सभी लोग चयन करते जाइएगा, सभी के कमेंट यहाँ पर देखते जा रहे हैं और आप सभी का सही आंसर आ रहा है। सदादर्श पत्र के संपादक पूछा गया है, जो कि विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर नब्बे में सही आंसर होगा। विकल्प नंबर चार यानी कि श्रीनिवास दास यहाँ पर सही आंसर है। श्रीनिवास दास डी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, नूतन ब्रह्मचारी किसका उपन्यास है? 91 में बताना है, बालकृष्ण भट्ट का, प्रताप नारायण मिश्र का, उग्र जी, अस्क जी। 91 में क्या होगा सही आंसर? नूतन ब्रह्मचारी किसका उपन्यास माना जाता है? 91 में चयन करना है सभी के लिए, राखी जी, हेमलता जी, बिंदु जी, अनीता जी। तो 91 में सभी लोग यहाँ पर बता रहे हैं कि विकल्प नंबर यहाँ पर जो आपका एक है वह सही आंसर है, यानी कि बालकृष्ण भट्ट आप सभी का सही आंसर है। ये वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे बानवे पूछा है, सच्ची समालोचना किसकी रचना है? क्वेश्चन नंबर बानवे आप सभी लोग बताइएगा क्या होगा सही आंसर। सच्ची समालोचना पूछा गया है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। ये रचना पूछा गया, सच्ची समालोचना किसकी रचना मानी जाती है? बानवेवा क्वेश्चन है और आप सभी का सही आंसर होगा, ये रचना मानी जाती है किनकी? विकल्प नंबर डी आप सभी का सही आंसर होगा, बालकृष्ण भट्ट जी की। यहाँ पर भी बालकृष्ण भट्ट विकल्प नंबर डी वाला जो है वह यहाँ पर भी आप सभी का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया है, मानव धर्मसार किसकी रचना है? ये तिरानवेवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है, राजा लक्ष्मण सिंह की रचना है, भारतेंदु की रचना है, शिव प्रसाद सितारे हिंद की रचना है, बाल मुकुंद गुप्त की रचना है। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर तिरानवे दिया गया है और तिरानवे में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। क्या है सही आंसर? मानव धर्मसार किसकी रचना मानी जाती है? तिरानवे में तीन सही आंसर है, यानी कि शिव प्रसाद सितारे हिंद। शिव प्रसाद सितारे हिंद विकल्प नंबर तीन वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आप सभी से यहाँ पर पूछा गया है, पंचानवे नहीं चौरानवे क्वेश्चन है, प्रजा हितैषी के संपादक कौन थे? बताइए। क्वेश्चन नंबर आप सभी से यहाँ पर चौरानवे पूछा गया है। और आपके लिए बता दें कि टेलीग्राम ग्रुप में जो है अपनी ग्रुप इसमें कुछ प्रतियोगिता होती है, तो सभी लोग टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिएगा। प्रजा हितैषी के संपादक पूछा है, तो चौरानबे में सही आंसर है विकल्प नंबर बी राजा लक्ष्मण सेन। लक्ष्मण सेन जो है वह माने जाते हैं प्रजा हितैषी के संपादक। बी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है। कालचक्र नामक पुस्तक के लेखक थे, कौन थे? पंचानबे में चयन करना है। साधना जी, राखी जी बताइएगा। भारतेंदु थे, श्रीनिवास दास थे, सदल मिश्र थे, लल्लू जी लाल थे, कौन थे? कालचक्र नामक पुस्तक के रचयिता पूछा गया है। पंचानबेवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और पंचानबे में आप सभी का विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा, यानी कि भारतेंदु थे। कौन थे? भारतेंदु हरिश्चंद्र, जिनका जन्म 1850 में हुआ था, निधन पचासी में हो गया था 1885 में। अगला क्वेश्चन है, प्रेम जोगिनी रूपक का कौन सा रूप है? प्रेम जोगिनी रूपक का कौन सा रूप है? भाड़ है, नाटिका है, नाट्यगीत है, प्रहसन है। छियानबेवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और छियानबे में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? कृष्णा जी, पूर्णिमा जी बताइए, प्रेम जोगिनी रूपक का कौन सा रूप है, ये पूछा गया है। विकल्प नंबर बी यहाँ पर सही आंसर होगा। बी यानी कि नाटिका। नाटिका यहाँ पर विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत सारे लोगों ने बिल्कुल सही आंसर चयन किया है, नाटिका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर संतानवे है, भारतेंदु के निम्न नाटकों में से कौन सा मौलिक नाटक है? तो भारतेंदु जी ने अनुदित और मौलिक और अनुदित नाटक लिखे हैं, इनमें से आपसे मौलिक पूछा गया है, बताइएगा कौन सा है मौलिक नाटक। चयन करना है सभी के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। विद्या सुंदर है, पाखंड विडंबन है, मुद्रा राक्षस है, प्रेम जोगिनी है। संतानवे में बताना है तो संतानवे का सही आंसर है प्रेम जोगिनी जो है, प्रेम जोगिनी डी वाला विकल्प वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। डी वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आप सभी से यहाँ पर पूछा गया है कौन सा, यहाँ पर अंठानबेवा क्वेश्चन है, पूर्ण प्रकाश के रचयिता पूर्ण प्रकाश चंद्र प्रभा किसका उपन्यास माना जाता है, बताइए। क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है अंठानबे और ये भारतेंदु का है, देवकी नंदन खत्री, लज्जाराम मेहता या फिर गोपाल राम गहमरी। पूर्ण प्रकाश चंद्र प्रभा ये उपन्यास माना जाता है, किनका उपन्यास माना जाता है ये आपके लिए बताना है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है अंठानबे में विकल्प नंबर एक सही आंसर है भारतेंदु। भारतेंदु आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे पूछा, इतिहास तिमिरनाशक के रचनाकार कौन माने जाते हैं, तो बताइएगा। ये जो है शशि जी, ये बुक हिंदी वस्तुनिष्ठ, वस्तुनिष्ठ हिंदी की बुक है डॉक्टर पूरन चंद्र टंडन जी की। तो क्वेश्चन नंबर आप सभी से यहाँ पर निन्यानवे पूछा गया है और निन्यानवे में इतिहास तिमिरनाशक राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद, गोपाल राम गहमरी, श्रीधर पाठक या फिर हरिनाथ पाठक।
तो निन्यानबे में विकल्प नंबर ए वाला यहाँ पर सही आंसर होगा। शिव प्रसाद सितारे हिंद वाला विकल्प जो है वह आप सभी का इन्हीं की रचना मानी जाती है, इतिहास तिमिरनाशक। किनकी? शिव प्रसाद सितारे हिंद। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, दमयंती स्वयंवर किसका नाटक है? क्वेश्चन नंबर सौ यहाँ पर पूछा गया है, सभी लोग एक बार लाइक अवश्य कर लेंगे। दमयंती स्वयंवर ये नाटक विधा की रचना है, भारतेंदु, बालकृष्ण भट्ट, प्रेमघन, बाल मुकुंद गुप्त। तो सौ में आप सभी का सही आंसर क्या होगा? हाँ दीपक जी, क्वेश्चन नंबर सौ में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा दमयंती स्वयंवर किसका नाटक माना जाता है? तो सौ में विकल्प नंबर बी सही आंसर है, बालकृष्ण भट्ट यहाँ पर सही आंसर होगा। बालकृष्ण भट्ट जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आप सभी से यहाँ पर 101 पूछा गया है, प्रहलाद चरित किसका नाटक माना जाता है? प्रहलाद चरित बताना है, रामप्रसाद निरंजनी का है, लल्लू जी लाल, श्रीनिवास दास या फिर बालकृष्ण भट्ट जी का है। किनका माना जाता है प्रहलाद चरित? क्वेश्चन 101 यहाँ पर दिया गया है और 101 में चयन करना है। नीलम जी क्या होगा सही आंसर? प्रहलाद चरित किसका नाटक माना जाता है? तो श्रीनिवास दास आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। सी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आप सभी से यहाँ पर पूछा गया है दो, वृद्ध विलाप किसका नाटक है? वृद्ध विलाप अगर पूछा जाए किस विधा की रचना है, तो ये नाटक विधा की रचना है अंबिका दत्त व्यास, शिवप्रसाद सितारे हिंद, उग्र या फिर प्रेमघन। तो क्वेश्चन आपका राकेश जी 102 है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और 102 में चार आप सभी का सही आंसर है। वृद्ध विलाप ये नाटक माना जाता है प्रेमघन जी का। विकल्प नंबर डी जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है प्रेमघन। विकल्प नंबर चार यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर तीन दिया गया है, कुसुम कुमारी किसका उपन्यास है? 103 का सही आंसर बताइएगा, प्रेमघन का है, देवकी नंदन खत्री, भारतेंदु, महावीर प्रसाद द्विवेदी। कुसुम कुमारी किसका उपन्यास माना जाता है? उपन्यास विधा की रचना है और 103 में चयन करना है, क्या होगा सही आंसर 103 का? विकल्प नंबर बी वाला आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है देवकी नंदन खत्री। देवकी नंदन खत्री यहाँ पर विकल्प नंबर दो जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। छवि शंकर जी, अर्चना जी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, क्वेश्चन नंबर आप सभी से यहाँ पर चार पूछा गया है, सरयू पार की यात्रा ये किसका यात्रा वृत्तांत? यात्रा वृत्तांत माना जाता है। 104 में बताना है। सभी लोग एक बार भावना जी शेयर कर दीजिएगा वीडियो को ताकि सभी लोग इस क्लास से जुड़ जाएं। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर है।
सरयू पार की यात्रा, ये यात्रा वृत्तांत पंत नगेंद्र भारतेंदु रामनरेश त्रिपाठी किन का माना जाता है, ये पूछा गया है। तो आप सभी का चार में सही आंसर है, ये माना जाता है किनका, भारतेंदु। भारतेंदु यहाँ पर विकल्प नंबर सी वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आप सभी से यहाँ पर पूछा गया है, पांचवा क्वेश्चन है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र को किस वर्ष भारतेंदु की उपाधि से सम्मानित किया गया? वह वर्ष आपके लिए चयन करना है सन 1880 में, 1800 में, 1870 में, 1900 में। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को जो है किस वर्ष भारतेंदु की उपाधि से सम्मानित किया गया? तो भारतेंदु जी का जो जन्म है 1850 में इनका जन्म हुआ था, 1885 में इनका निधन हो गया था। तो 1900 वाला विकल्प आपका गलत हो जाएगा और 1800 वाला विकल्प गलत हो जाएगा। तो इन दोनों में से आपका सही आंसर है पांच में विकल्प नंबर एक यानी कि 1880 में, 1880 आप सभी का सही आंसर है। दशरथ विलाप और फूलों का गुच्छा भारतेंदु जी की किस बोली की रचनाएं मानी जाती हैं? अवधी, खड़ी बोली, बघेली, छत्तीसगढ़ी। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर पूछा गया है 106 दिया गया है और 106 में आप सभी का क्या होगा सही आंसर बताइए। निशा जी, सुनैना जी, दशरथ विलाप और फूलों का गुच्छा ये भारतेंदु जी की रचनाएं हैं, किस बोली की रचनाएं मानी जाती हैं? तो आप सभी का सही आंसर है खड़ी बोली। खड़ी बोली यानी कि विकल्प नंबर बी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर है। वीर सिंह का वृत्तांत एक किसकी रचना मानी जाती है? 107 में आप सभी लोग बताएंगे राजा लक्ष्मण सिंह, भारतेंदु, देवकीनंदन खत्री या फिर शिव प्रसाद सितारे हिंद। 107 में बताइए वीर सिंह का वृत्तांत किसकी रचना मानी जाती है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, 107वां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और विकल्प नंबर जिन्होंने चार चयन किया है उनका सही आंसर है शिव प्रसाद सितारे हिंद जो हैं उन्हीं की रचना मानी जाती है वीर सिंह वृत्तांत। तो डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया स्टेटस बाय आर आर, कुछ आप बीती कुछ जग बीती ये किसकी कहानी है? कहानी विधा की रचना मानी जाती है कुछ आप बीती कुछ जग बीती। बालकृष्ण भट्ट, अंबिका दत्त व्यास, भारतेंदु, प्रेमघन। तो 108 में कुमुद जी क्या होगा 108 का सही आंसर?
वैदेही जी, कुछ आप बीती कुछ जग बीती के रचनाकार माने जाते हैं, कहानी मानी जाती है भारतेंदु जी की। किनकी? भारतेंदु। आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर जिन्होंने भी चयन किया है तीन, उनका यहाँ पर सही आंसर है सी वाला विकल्प। कलिराज की सभा के नाटककार कौन माने जाते हैं बताइएगा। कलिराज की सभा ये नाटक है, किनका नाटक है? बालमुकुंद गुप्त, बालकृष्ण भट्ट, रामनरेश त्रिपाठी या फिर राम प्रसाद निरंजनी। 109 में बताना है, 109 का सही आंसर क्या होगा, चयन कीजिएगा। कलिराज की सभा के नाटककार कौन माने जाते हैं? तो 109 में आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि ये तो बालकृष्ण भट्ट माने जाते हैं। बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, स्वतंत्र रमा परतंत्र लक्ष्मी किसका उपन्यास माना जाता है? 109 में 110 में बताना है। मेहता लज्जाराम शर्मा, गोपाल राम गहमरी, देवकीनंदन खत्री या अंबिका दत्त व्यास। स्वतंत्र रमा परतंत्र लक्ष्मी ये उपन्यास किनका माना जाता है, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। दसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और दस में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक, यानी कि मेहता लज्जाराम शर्मा जो हैं उन्हीं का माना जाता है स्वतंत्र रमा परतंत्र लक्ष्मी। क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, भारतेंदु की अधिकांश कविताएं किस भाषा में हैं? वह भाषा आपके लिए चयन करना है, ब्रजभाषा में, अवधी में, खड़ी बोली में, मैथिली में। बताइएगा क्या होगा। 111 का सही आंसर चयन करना है। 111 में आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर, और 111 में आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि भारतेंदु की अधिकांश कविताएं किस भाषा में हैं, ये पूछा गया है। तो आप सभी का यहाँ पर 11 में सही आंसर होगा, ये है ब्रज भाषा में। किस भाषा में? ब्रज भाषा आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, ये क्वेश्चन इनमें जो है पहले से ही आ, सही आंसर लगे हैं। आगे बढ़ते हैं तो आगे के क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पर देखते हैं और महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके यहाँ पर महत्वपूर्ण पंक्तियां पढ़ लेते हैं। यहाँ पर देखिएगा, ये पंक्तियां आपके लिए दी गई हैं। हाँ, आंसर टिक किए हैं यहाँ पर राखी जी। यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन आपका 161, यहाँ पर इन पंक्तियों को पढ़ते हैं। महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण पंक्तियां दी गई हैं कि पढ़ी कमाए कीनो कहा, हरे देश कलेश, जैसे कंता घर रहे तैसे रहे विदेश। ये पंक्ति किनकी मानी जाती है? ये पंक्ति आपको चयन करना है, भारतेंदु, प्रताप नारायण मिश्र, बालकृष्ण भट्ट या फिर प्रेमघन।
एक सौ इकसठ में चयन करना है तो एक सौ इकसठ का सही आंसर आ रहा है कि ये पंक्ति तो प्रेमघन जी की नहीं मानी जाती है, ये पंक्ति मानी जाती है किनकी? एक सौ इकसठ में आप सभी का बी प्रताप नारायण मिश्र होगा सही आंसर। प्रताप नारायण मिश्र जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, बिंदु जी, दीपशिखा जी, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर बासठ पूछा गया है, अचरज होत तुमहु सम गोरे बाजत कारी, तासो कारे कारे शब्दहु पर हैं बारी। ये पंक्तियां बताना है महावीर प्रसाद द्विवेदी, श्रीधर पाठक, रामनरेश त्रिपाठी या फिर प्रेमघन। बताइएगा किन की पंक्तियां मानी जाती हैं। अचरज होत तुमहु सम गोरे बाजत कारे, तासों कारे कारे शब्दहु पर हैं बारी। ये बासठ में जो पंक्तियां दी गई हैं प्रेमघन जी की, अनंत जी बहुत बढ़िया, प्रेमघन जी की पंक्तियां हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रसिद्ध पंक्तियां मानी जाती हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, तिरसठवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, रोबहु सब मिली आवहु भारत भाई, हाँ हाँ भारत दुर्दशा न देखी जाई। एक सौ तिरसठ में चयन करना है भारतेंदु या फिर यहाँ पर प्रेमघन, यशपाल या प्रताप नारायण मिश्र। बताइए आनंद जी, छवि शंकर जी, हेमलता जी, क्या होगा सही आंसर? ये पंक्तियां किन की मानी जाती हैं? रोबहु सब मिली आवहु भारत भाई, हाँ हाँ भारत दुर्दशा न देखी जाई। ये पंक्ति मानी जाती है भारतेंदु जी की। विकल्प नंबर तीन यहाँ पर सही आंसर होगा। सी वाला विकल्प जो है वह आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर चौसठ यहाँ पर पूछा गया है, आठ मास बीते जजमान अब तो करो दक्षिणा दान। ये बताना एक सौ चौसठ में क्या होगा सही आंसर। बालमुकुंद गुप्त है, बालकृष्ण भट्ट है, प्रेमघन है, प्रताप नारायण मिश्र है। किन की पंक्तियां मानी जाती हैं ये चयन करना है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर चौसठ पूछा गया है, आठ मास बीते जजमान अब तो करो दक्षिणा दान, ये पंक्ति मानी जाती है किनकी? प्रताप नारायण मिश्र यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर डी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर चार। क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंसठ आपसे पूछा गया है, निज भाषा उन्नति अहे सब उन्नति को मूल, बिनु निज भाषा ज्ञान के मिटत न ही को सूल। ये पंक्ति किसकी मानी जाती है? एक सौ पैंसठ में चयन कीजिएगा। भारतेंदु, अयोध्या प्रसाद खत्री, सुधाकर द्विवेदी, बालकृष्ण भट्ट। तो एक सौ पैंसठ में चयन करना है, सभी लोग चयन करेंगे और विकल्प नंबर जिन्होंने चयन किया है ए, उनका यहाँ पर सही आंसर होगा भारतेंदु। भारतेंदु आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर एक सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। क्वेश्चन नंबर छियासठ यहाँ पर देखिएगा, भीतर भीतर सब रस चूसे, हंसी हंसी के तन मन धन मूसे, जाहिर बातन में अति तेज, क्यों सखी सज्जन नहीं अंग्रेज। ये पंक्ति किनकी मानी जाती है? एक सौ छियासठ का सही आंसर बताना है, बताइए।
आरती सरोज जी, क्या होगा सही आंसर? एक सौ छियासठवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और एक सौ छियासठ में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर डी। यहाँ पर भी भारतेंदु आपका सही आंसर है, भारतेंदु जी की पंक्ति मानी जाती है। विकल्प नंबर चार आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर अड़सठ यहाँ पर पूछा गया है कि पूरी अभी की कटोरिया सी चिरजीवो विक्टोरिया रानी, समस्या पूर्ति करने पर सुकवि की उपाधि दी गई। सुकवि की उपाधि किन्हें दी गई थी ये बताना है। अंबिका दत्त व्यास को, भारतेंदु जी को, प्रताप नारायण मिश्र को, प्रेमघन जी को। तो अड़सठवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और अड़सठ में आप सभी का सही आंसर है। ये जो समस्या पूर्ति करने पर ये उपाधि दी गई थी, ये दी गई थी किनके लिए? अड़सठ का आपका एक सही आंसर है अंबिका दत्त व्यास को। विकल्प नंबर ए वाला आप सभी का सही आंसर होगा। हिंदी नवरत्न किसकी पुस्तक मानी जाती है? मिश्र बंधु या फिर राहुल सांकृत्यायन, हजारी प्रसाद द्विवेदी या रामचंद्र शुक्ल जी की। सभी लोग एक बार शेयर कर दीजिएगा वीडियो को, जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया है शेयर करते जाइएगा। और बहुत ही कम लोग जुड़े हैं। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर पूछा गया है, हिंदी नवरत्न पुस्तक जो कि पूछी जाती है ये मिश्र बंधुओं की बहुत ही प्रसिद्ध महत्वपूर्ण पुस्तक मानी जाती है। तो विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर उनहत्तर में एक सही आंसर है मिश्र बंधु। मिश्र बंधु तीन भाई थे, गणेश बिहारी, श्याम बिहारी, सुखदेव बिहारी। इन्होंने मिश्र बंधु विनोद की रचना की थी जो कि पूछा ही जाता है मिश्र बंधु विनोद। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर पूछा क्या है सत्तर, ललिता नाटक के रचयिता कौन माने जाते हैं? ललिता नाटक किसका माना जाता है? रामनरेश त्रिपाठी, हरिऔध, हरिकृष्ण प्रेमी, अंबिका दत्त व्यास। आपके लिए बता दें कि तीन हजार प्रश्न की हिंदी साहित्य की पीडीएफ अगर किसी को चाहिए हो तो मात्र एक सौ निन्यानवे रुपये में आप परचेस कर सकते हैं। तीन हजार प्रश्न होंगे महत्वपूर्ण प्रश्न हिंदी साहित्य के, नंबर स्क्रीन पर चल रहा है, संपर्क कर लें। ललिता पूछा है, ललिता तो ये रचना मानी जाती है रामनरेश त्रिपाठी, विकल्प नंबर ए वाला यहाँ पर सही आंसर होगा। त्रिपाठी जिन्होंने भी चयन किया है, राजीव जी, वैदेही जी, उनका सही आंसर है। बिहारी बिहार नामक किसकी काव्य रचना मानी जाती है? बिहारी बिहार बताइए। रीमा जी, अंबिका दत्त व्यास हैं, भारतेंदु हैं, बालकृष्ण भट्ट हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं। बिहारी बिहार की रचनाकार चयन करना है, कौन माने जाते हैं? इकहत्तरवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, और इकहत्तर में आप सभी का सही आंसर है, ये अंबिका दत्त व्यास की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर ये वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अंबिका दत्त व्यास यहाँ पर सही आंसर है। देवयानी काव्य रचना के रचनाकार कौन माने जाते हैं बताइएगा। एक सौ बहत्तरवा क्वेश्चन है, देवयानी। देवयानी काव्य रचना के रचनाकार माने जाते हैं बालकृष्ण भट्ट हैं, जगमोहन सिंह हैं, सुधाकर द्विवेदी हैं या फिर अयोध्या प्रसाद खत्री जी हैं। कौन माने जाते हैं? बहत्तरवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और बहत्तर में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। देवयानी के रचनाकार माने जाते हैं जगमोहन सिंह। विकल्प नंबर बी वाला जो विकल्प है वह यहाँ पर सही आंसर होगा, जगमोहन सिंह। बहुत सारे लोगों ने, अमित जी बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर तिहत्तर क्या पूछा गया है देखिएगा। रसिक समाज कहाँ की साहित्यिक संस्था थी? रसिक समाज एक साहित्यिक संस्था थी। वृंदावन की, मथुरा, कानपुर, बनारस, कहाँ की यह संस्था थी बताइए। तिहत्तर में चयन करना है और तिहत्तर में सही आंसर क्या होगा? तो विकल्प नंबर यहाँ पर तीन सही आंसर है, कानपुर की संस्था थी। कौन सी? रसिक समाज कहाँ की साहित्यिक संस्था थी? कानपुर की। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर तीन सही आंसर है। एक अद्भुत अपूर्व स्वप्न निबंध के रचनाकार कौन माने जाते हैं? क्वेश्चन नंबर एक सौ चौहत्तर पूछा गया है। ये निबंध है जगमोहन सिंह का, भारतेंदु, प्रताप नारायण मिश्र या फिर देवकी नंदन खत्री। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर यहाँ पर पूछा गया है, एक अद्भुत अपूर्व स्वप्न जो निबंध है, इस निबंध के निबंधकार कौन माने जाते हैं? ये चयन करना है। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और सभी का सही आंसर आ रहा है। तो भारतेंदु जी का निबंध माना जाता है एक अद्भुत अपूर्व स्वप्न, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का निबंध है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हिंदी साहित्य की पीठिका के रचनाकार कौन माने जाते हैं? डॉक्टर राजबली पांडे हैं या शिवदान सिंह चौहान हैं, रामविलास शर्मा हैं, नामवर सिंह हैं। क्वेश्चन नंबर 175 का सही आंसर चयन करना है। 175 में क्या होगा सही आंसर? राजबली पांडे, बिल्कुल सही, राजबली पांडे। हिंदी साहित्य की पीठिका के रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो राजबली पांडे यहाँ पर विकल्प नंबर ए वाला आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आपसे पूछा गया है, छिहत्तरवा क्वेश्चन है, हिंदी भाषा का विकास के संपादक कौन है? नंद दुलारे वाजपेयी, श्याम सुंदर दास, अज्ञेय या धीरेन्द्र वर्मा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर छिहत्तर पूछा गया है और छिहत्तर में आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर?
राखी जी बहुत बढ़िया। हिंदी भाषा का विकास के संपादक पूछा गया है, छिहत्तरवा क्वेश्चन है और छिहत्तर में जिन्होंने चयन किया है श्याम सुंदर दास, उनका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर आप सभी का बी वाला जो है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, श्याम सुंदर दास आप सभी का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, आचार्य शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास कब प्रकाशित हुआ था? ये तो सभी को पता होगा, उन्नीस सौ उनतीस में, उन्नीस सौ चालीस में, उन्नीस सौ पचास में, उन्नीस सौ पच्चीस में। आचार्य शुक्ल जी का जो हिंदी साहित्य का इतिहास है ये कब प्रकाशित हुआ, ये पूछा गया है। सतहत्तरवा क्वेश्चन है और सतहत्तर में आप सभी का सही आंसर होगा, ये प्रकाशित हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में। विकल्प नंबर ये वाला आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है उन्नीस सौ उनतीस में। सभी लोगों ने बहुत बढ़िया सही आंसर चयन किया है। गंगा लहरी के रचनाकार कौन माने जाते हैं? अठहत्तरवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। गंगा लहरी के रचनाकार चयन कीजिएगा सभी लोग, बताइए गंगा लहरी किनकी रचना मानी जाती है? चयन करना है सभी के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि गंगा लहरी के रचनाकार पद्माकर माने जाते हैं। अठहत्तर में विकल्प नंबर ए वाला जो है वह आप सभी का सही आंसर है पद्माकर, जिन्होंने भी चयन किया है सही आंसर है। गो संकट नाटक विधा की रचना है गो संकट और इसके नाटककार प्रीति जी कौन माने जाते हैं बताइए। गो संकट बालकृष्ण भट्ट जी का है, भारतेंदु या फिर प्रेमघन या फिर प्रताप नारायण मिश्र जी का है। क्वेश्चन नंबर उन्यासी यहाँ पर पूछा गया है। उन्यासी में आप सभी का सही आंसर है गौ संकट, ये प्रताप नारायण मिश्र यहाँ पर सही आंसर होगा। डी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, प्रताप नारायण मिश्र जी का नाटक माना जाता है। कौन सा? गो संकट। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है अस्सीवा क्वेश्चन है, अंधेर नगरी नाटक के रचनाकार कौन माने जाते हैं? अंधेर नगरी प्रमोद जी एक नाटक विधा की रचना है। प्रेमगान, भारतेंदु, निराला, अज्ञेय किनका नाटक माना जाता है? अस्सी में चयन करना है। तो विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर बी सही आंसर है अस्सी का, यानी कि भारतेंदु जी का नाटक माना जाता है अंधेर नगरी। किनका? भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र, बी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, चंद छंद वर्णन की महिमा ग्रंथ के रचनाकार कौन मानी जाती है? ग्रंथ किनका माना जाता है? गंग कवि का है, रामप्रसाद निरंजनी, बनारसी दास जैन, किशोरीलाल गोस्वामी, एक सौ इक्यासी में चयन करना है, चंद छंद वर्णन की महिमा के रचनाकार कौन माने जाते हैं? और एक सौ इक्यासी में सही आंसर आ रहा है तो गंग कवि की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर ए वाला यहाँ पर सही आंसर है, गंग कवि। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने सही आंसर बताया। सरिता जी, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर बयासी पूछा, शिक्षादान व्यंग्यपूर्ण नाटक के रचनाकार कौन है? लाइक अवश्य करते जाइएगा, जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया एक बार शेयर कर दें। रोज आपके लिए क्लासें लाई जा रही हैं, महत्वपूर्ण क्लासें। और शिक्षादान ये व्यंग्यपूर्ण नाटक है जिसके रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो बयासी में सही <coughs> आंसर बी होगा सही आंसर प्रेमघन। कौन माने जाते हैं? प्रेमघन। आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आप सभी से यहाँ पर पूछा गया है, तिरासीवा क्वेश्चन है कि आलोचना का प्रारंभ किस कवि द्वारा माना जाता है? बताइए। आलोचना का प्रारंभ पूछा गया है किस कवि द्वारा माना जाता है? बालकृष्ण भट्ट, रामचंद्र शुक्ल, नगेंद्र भारतेंदु। तो तिरासीवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और तिरासी में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? राखी जी, अंजलि जी, आनंद जी, यहाँ पर बिल्कुल सही डी होगा सही आंसर तिरासी में। भारतेंदु यहाँ पर आप सभी का सही आंसर है। आलोचना का प्रारंभ किस कवि द्वारा माना जाता है? तो भारतेंदु। शिव शंभु का चिट्ठा ये व्यंग्यात्मक निबंध है। इस निबंध के निबंधकार कौन माने जाते हैं? बालमुकुंद गुप्त हैं, प्रताप नारायण मिश्र हैं, श्रीधर पाठक हैं, किशोरी लाल गोस्वामी हैं। बताइए, शिव शंभु का चिट्ठा ये व्यंग्यात्मक निबंध के रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा पंकज जी, रिता जी। चौरासी में विकल्प नंबर एक सही आंसर है, यानी कि बालमुकुंद गुप्त जो है उन्हीं का माना जाता है। ये वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, बालमुकुंद गुप्त आप सभी का सही आंसर है। रानी केतकी की कहानी के रचनाकार कौन माने जाते हैं? एक सौ पचासी में बताना है। गुलेरी है, प्रेमचंद है, इंसा अल्लाह खां है, यशपाल है, कौन माने जाते हैं? रानी केतकी की कहानी के रचनाकार बताना है। आजाद सिंह जी, क्या होगा सही आंसर? उदयभान चरित के नाम से भी जिसको जाना जाता है। और एक सौ पचासी में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर तीन, यानी कि इंसा अल्लाह खां। कौन है? इंसा अल्लाह खां की रचना मानी जाती है रानी केतकी की कहानी। निस्सहाय हिंदू किस प्रकार का उपन्यास है? एक सौ छियासी में चयन करना है, बताइएगा। रोमानी है, सामाजिक है, जासूसी है, धार्मिक है। तो छियासी का सही आंसर चयन करना है। निस्सहाय हिंदू किस प्रकार का उपन्यास माना जाता है? रमा रावत जी, बताइए।
निस्सहाय हिंदू ये किस प्रकार का उपन्यास माना जाता है? छियासी में आप सभी का सही आंसर ये माना जाता है रोमानी। रोमानी यहाँ पर सही आंसर होगा या सामाजिक? तो सामाजिक होगा सही आंसर। विकल्प नंबर बी वाला यहाँ पर सही आंसर है, ये सामाजिक माना जाता है। निस्सहाय हिंदू के रचनाकार आप कमेंट में लिखिएगा कौन माने जाते हैं। विशस्य विस्मोषधम नाटक के रचनाकार कौन माने जाते हैं? सतासी में बताइएगा विशस्य विस्मोषधम। भारतेंदु जी हैं, बालमुकुंद गुप्त जी हैं, सुधाकर द्विवेदी जी हैं या शंकर कुरूप हैं। सतासीवा क्वेश्चन है विशस्य विस्मोषधम। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर अरविंद जी देख लेते हैं, तिरासीवा क्वेश्चन भी देख लेंगे। विशस्य विस्मोषधम नाटक के रचनाकार पूछा है। सतासी में आप सभी का एक सही आंसर है, भारतेंदु जी का नाटक माना जाता है। ये वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर है। ब्रह्म समाज की स्थापना बताना है कब हुई ये बताइएगा। अठासीवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और अठासी में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? ब्रह्म समाज 1930 में, 1950 में, 1828 में, 1920 में। अठासीवा क्वेश्चन है और ब्रह्म समाज जो कि राजा राम मोहन राय जी द्वारा इसकी स्थापना की गई थी 1828 में। विकल्प नंबर सी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर तीन जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर है 1828। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, हिंदुस्तानी भाषा नाम से हिंदी का व्याकरण सर्वप्रथम किस विदेशी विद्वान ने लिखा? क्वेश्चन नंबर नवासी में चयन करना है, बताइएगा। बेंजामिन शुल्ज ने, ग्रियर्सन, गिलक्राइस्ट, जॉन जोशुआ कैटलर ने। हिंदुस्तानी भाषा नाम से हिंदी का व्याकरण सर्वप्रथम किस विदेशी विद्वान ने लिखा था, वह विदेशी विद्वान बताना है। तो नवासी में सही आंसर आ रहा है कि जॉन जोशुआ कैटलर, विकल्प नंबर डी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर चार। अगला क्वेश्चन है, आज का आखिरी क्वेश्चन है, हिंदी भाषा का कोश ग्रंथ के रचयिता कौन माने जाते हैं? इसका आंसर आप कमेंट में बताइएगा। सत्यदेव चौधरी हैं, प्रेमचंद हैं, पादरी आलम हैं, माता प्रसाद गुप्त हैं। इन चार विकल्पों में से आपको कमेंट में आंसर चयन करना है, क्या होगा सही आंसर। और तिरासीवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, आलोचना का प्रारंभ किस कवि द्वारा माना जाता है, ये पूछा गया है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा?
आलोचना का प्रारंभ पूछा गया है आपसे, तो प्रारंभ तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या है, चयन कीजिएगा। क्वेश्चन आपका यहाँ पर पूछा गया है, तिरासी में चयन करना है। देखिएगा यहाँ पर प्रारंभ पूछा है, आलोचना का प्रारंभ किस कवि द्वारा माना जाता है? तो तिरासीवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और तिरासी में आप सभी का सही आंसर होगा। क्या होगा सही आंसर, चयन कीजिएगा। तो यहाँ पर आप सभी का यहाँ पर भारतेंदु ही होगा सही आंसर, क्योंकि आपसे यहाँ पर प्रारंभ पूछा गया है। डी वाला विकल्प आपका सही आंसर है। हिंदी के प्रथम आलोचक नहीं पूछा है, आलोचना का प्रारंभ पूछा है, तो वह माना जाता है भारतेंदु जी से। सभी का यहाँ पर बहुत राइट आंसर होगा डी वाला विकल्प आज के वीडियो में। बस इतना ही, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक से अवश्य कर लेंगे। अंजलि जी, प्रीति पाल जी, रिता जी और प्रीति पुरोहित जी, अंश जी, नीलम जी, प्रमोद जी, राकेश जी, हेमलता जी, भावना जी, सुनैना जी और पंकज जी, मनीषा जी, पराया पंछी, आनंद जी, अमित जी, दीपक जी, साधना जी, अथर्व जी, निशा जी और राजीव जी, अर्चना जी, लवली ठाकुर जी, अमित जी, आरती जी और अनीता जी, अनंत जी, मनीषा जी, अरविंद जी, राजीव जी, प्रमोद जी, बिंदु जी, एम एस वर्मा जी, राखी जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो सभी लोग वीडियो को लाइक से अवश्य कर लेंगे। कुमुद जी, निशा वर्मा जी, आज के वीडियो में बस इतना ही। अंश जी, पूर्णिमा जी और सभी के लिए जय हिंद।